नमस्कार, मैं नंदिनी सिंह और आप देख रहे हैं kohram live.
Chaibasa में नक्सलियों ने 3 आईडी ब्लास्ट किया है। इस ब्लास्ट में 209 बटालियन के इंस्पेक्टर भूपेंद्र कुमार सहित 4 जवान जख्मी हो गए। इनमें से एक जवान राजेश कुमार शहीद हो गए। शहीद जवान राजेश कुमार छत्तीसगढ़ के गरेली के रहने वाले थे। ये ब्लास्ट टोटो थाना क्षेत्र के सरजोम बुरू और तुम्बाहका गांव के पास के जंगल में हुआ। जख्मी सभी लोगों को एयरलिफ्ट कर ranchi लाया गया है। ranchi के मेडिका में अस्पताल में सभी को भर्ती कराया गया है। पुलिस सूत्रों के अनुसार इस घटना से पहले ऑपरेशन के दौरान सुरक्षा बलों ने तुम्बाहका गांव के पास जंगली पहाड़ी इलाकों में 2 आईडी और रास्ते में गड्ढा कर लोहे का रॉड से बने 31 स्पाइक होल्स और तीर से बने 250 स्पाइक को तबाह कर लिया था। वहीं इस विस्फोटक को भी डिफ्यूज कर दिया गया था। दिन के करीब 12 से 12:15 के बीच 3 आईडी ब्लास्ट कर गया। इधर सीएम hemant soren ने घटना पर दुख जताया है। उन्होंने एक्स पर लिखा कि जवान राजेश कुमार जी के शहीद होने का दुखद समाचार मिला। परमात्मा दिवंगत शहीद जवान की आत्मा को शांति प्रदान कर शोकाकुल परिवारजनों को दुख की ये विकट घड़ी सहन करने की शक्ति दे। पाकुड़ के पाकुड़िया में एक प्राइवेट स्कूल के हॉस्टल में रहने वाले करीब 107 बच्चे एक साथ बीमार पड़ गए। मिली जानकारी के अनुसार बीती रात खाना खाने के बाद बच्चों की तबीयत अचानक बिगड़ गई। खाना खाते वक्त एक बच्चे की थाली में परोसे गए खाने में छिपकली का अंग मिला। इसके बाद बच्चे उल्टी करने लगे। एक एक कर करीब 107 बच्चों की हालत बिगड़ने लगी। स्कूल प्रबंधन ने बच्चों की हालत देख 65 बच्चों को रामपुरहाट सदर अस्पताल में भर्ती कराया। वहीं 42 बच्चों को पाकुड़िया के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में एडमिट कराया। एक साथ इतने बच्चों के बीमार होने की फैली खबर के बाद इलाके में हड़कंप मच गया। वहीं स्कूल प्रबंधन के भी होश उड़ गए। Civil surgeon doctor Mantu Kumar Tekriwal, DIO doctor SK Jha, DSP Vaidyanath Prasad, Pakuria police सहित कई अधिकारी सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पहुंचे और बच्चों का हालचाल जाना। इसके बाद स्कूल प्रबंधन से पूछताछ की। DIO doctor SK Jha के अनुसार सभी बच्चों की हालत खतरे से बाहर है। एक स्कूल बस और हाईवा में जोरदार टक्कर हो गई। इस हादसे में कई बच्चों को चोट लगी है। बस BRL DAV Bokaro school की थी। दिन के करीब 2 बजे छुट्टी के बाद बच्चों को लेकर जा रही थी। वहीं हाईवा बेरमो CCL के खास महल प्रोजेक्ट से दुगदा रेलवे साइडिंग में कोयला अनलोड कर वापस लौट रहा था। हीरक मेन रोड पर दूसरे ट्रक से पास लेने के दरमियान सामने से आ रही स्कूल बस से हाईवा की टक्कर हो गई। टक्कर के बाद हाईवा का ड्राइवर गाड़ी को मौके पर ही छोड़कर भाग निकला। एक्सीडेंट की जोरदार आवाज के बाद आसपास के लोग मौके पर पहुंचे और बस में चोटिल बच्चों को निकाल उनके घरों तक पहुंचाया। वहीं मौके पर पहुंची चंद्रपुरा पुलिस ने बस और हाईवा को जब्त कर लिया और मामला दर्ज कर आगे की कार्रवाई में जुट गई।
जमीन के चंद टुकड़ों की खातिर गोवर्धन रविदास ने अपने बड़े भाई त्रिभुवन दास को मौत के घाट उतार दिया। वहीं बीच बचाव करने आई भाभी निर्मला देवी और भतीजे सोनू रविदास को लहूलुहान कर दिया। बेतरह जख्मी निर्मला और सोनू अस्पताल में भर्ती हैं। मारे गए त्रिभुवन रविदास के छोटे भाई जनार्दन रविदास ने पुलिस को बताया कि उनकी पुश्तैनी 14 डिसमिल जमीन थी। उनके पिता गुंजन रविदास 3 भाइयों त्रिभुवन रविदास, जनार्दन रविदास एवं छोटे भाई गोवर्धन रविदास उसकी बहन को बराबर हिस्सों में 14 डिसमिल जमीन का बंटवारा कर दिया था। छोटे भाई गोवर्धन रविदास 7 डिसमिल जमीन यानी आधा जमीन लेना चाहता था, जिसके चलते समय समय पर झगड़ा झंझट होते रहता था। बीते बुधवार को वो बड़ा कांड कर गया। ये बड़ी वारदात साहिबगंज के मुफस्सिल थाना क्षेत्र के जयंती गांव में हुई। नवादा के वारिसलीगंज के गंभीरपुर गांव में तालाब में डूबने से 4 बच्चों की मौत हो गई। घटना की फैली खबर के बाद बच्चों के घर वालों में कोहराम मच गया। मिली जानकारी के अनुसार तालाब में नहाने के दौरान तीनों बच्चे डूब गए। मरने वाले बच्चों में 3 परिवार के कुल 4 बच्चे हैं। इस घटना में एक ही घर से 2 बच्चों की मौत हुई है। घटना गुरुवार की शाम 4 बजे की है। घटना के बाद सभी बच्चों को PHC Warisaliganj लाया गया, जहां डॉक्टरों ने जांच के बाद सभी को मृत घोषित कर दिया। तालाब के आसपास रहने वाले लोगों का कहना है कि गंभीरपुर के सरकारी पोखर में कुछ दिन पहले पंचायत समिति मद से तालाब की खुदाई और घाट का निर्माण किया गया था। गांव वालों ने निर्माण कार्य में लापरवाही बरतने का इल्जाम लगाया है। झांसी में कानपुर हाईवे पर बीती देर रात भीषण हादसा हो गया। एक ट्रक ड्राइवर से टकराने के बाद दूसरी ओर से आ रहे ट्रक से जा टकराया। दोनों ट्रकों में आग लग गई। इन अगलगी में 2 लड़के जिंदा जल गए। जब तक आग पर काबू पाया गया, दोनों शव कंकाल बन चुके थे। जेएसबी और कटर से ट्रक के केबिन को काट कर शव को निकाला गया। हादसे के बाद एक ट्रक के चालक और क्लीनर ने कूद कर अपनी जान बचाई, जबकि दूसरे ट्रक के चालक और क्लीनर ट्रक की केबिन में ही फंसे रह गए। खबर लिखे जाने तक मृतकों की शिनाख्त नहीं हो पाई थी। हादसा चिरगावा थाना क्षेत्र के कानपुर हाईवे बाईपास पर हुआ।
ऐसे ही झारखंड और देश दुनिया की विस्तृत खबरों के लिए बने रहिए kohramlive.com के साथ।